हम इस तैयारी को कभी ऐसे अलग अलग करके नहीं पढ़ सकते। हम ये नहीं पढ़ सकते कि सर पहले प्री प्री वाला पढ़ लेते हैं, उसके बाद मेंस मेंस वाला पढ़ लेते हैं। ना, इसको एक साथ ही पढ़ना पड़ता है। भाषा एक महीना डेढ़ महीने में नहीं सीखी जा सकती, है ना। भाषा सब्जेक्ट नहीं है, वो लैंग्वेज है, वो आपको आते आते आते। अखबार पढ़ना कभी बंद मत करना, डेली पढ़ना। अखबार रात को पढ़ना, सुबह कभी मत पढ़ना। हालांकि आप नहीं करोगे, मैं स्टाम्प पे लिख के दे देता हूं, आप बाकी सब कुछ कर लोगे, अखबार नहीं पढ़ोगे। इसलिए पढ़ना जरूरी है कि वे लोग जो सिविल सर्विस की तैयारी करते हैं उनको डे टू डे से अपडेट रहना बेहद जरूरी है। यदि कोई सिविल सर्विस की तैयारी करता है और वो यदि ये नहीं पता कि आज के दिन के अंदर क्या हुआ था, तो उसे तैयारी बंद कर देनी चाहिए। देखो सुनो, थोड़ी सी बात है ना। बेसिकली हम जब अब कई दिनों तक अगले पढ़ेंगे तो आप यदि आरएस का सिलेबस उठा के देखेंगे तो उसमें देखेंगे कि तीन प्रकार की चीजें पूछी जाती है। एक राजस्थान से रिलेटेड, एक इंडिया से रिलेटेड और एक वर्ल्ड से रिलेटेड। जैसे मान लो अपने हिस्ट्री की बात करें तो अपने पढ़ेंगे भाई राजस्थान की हिस्ट्री, इंडिया की हिस्ट्री और वर्ल्ड की हिस्ट्री। हम ज्योग्राफी पढ़ेंगे, राजस्थान की ज्योग्राफी, इंडिया की ज्योग्राफी, वर्ल्ड की ज्योग्राफी। हम इकोनॉमी पढ़ेंगे, राजस्थान की इकोनॉमी, इंडिया की इकोनॉमी, वर्ल्ड की इकोनॉमी। हम पॉलिटी पढ़ेंगे, राजस्थान की पॉलिटी, इंडिया की पॉलिटी, वर्ल्ड की पॉलिटी। होती है क्या वर्ल्ड की पॉलिटी सिलेबस में? है क्या आपके वर्ल्ड की पॉलिटी सिलेबस? क्या है? आईआर। क्या पढ़ेंगे? इंटरनेशनल रिलेशंस, अंतर्राष्ट्रीय संबंध। मालदीव भारत की क्या रिलेशन है, भारत भूटान की क्या रिलेशन है, अमेरिका चीन की क्या रिलेशन है, ये भी तो हम पढ़ेंगे, ये भी तो पॉलिटी है अपने आप में, तो इंटरनेशनल पॉलिटी। एक सब्जेक्ट हम बड़ा सब्जेक्ट पढ़ते हैं साइंस, पर वो बाद में एक ही हो गया। अब वो राजस्थान में भी वही है, इंडिया में भी वही है और वर्ल्ड में भी वही। थोड़ा बहुत सरकार की योजनाएं वगैरह जरूर हम पढ़ लेते हैं कि भाई राजस्थान सरकार ने कोई टेक्नोलॉजी की योजना अलग चला दी हो, इंडिया गवर्नमेंट की कोई अलग चली हुई, तो उस प्रकार की चीजें पढ़ लेंगे। ये पांच बेसिक सब्जेक्ट है अपने, जो हम प्री में भी पढ़ते हैं और मेंस में भी पढ़ते हैं। कौन कौन से? हिस्ट्री, ज्योग्राफी, इकोनॉमी, पॉलिटी और ये दोनों के अंदर आएंगे, प्री में भी आएंगे और मेंस में भी आएंगे। तो ये सब्जेक्ट अपने को इतने अच्छे से पढ़ने हैं कि प्री तो आराम से पास हो ही जाए, मेंस में साढ़े तीन सौ नंबर का पेपर है ये, कि मेंस के अंदर इनको दोबारा पढ़ने की आवश्यकता ना पड़े। प्री में हम इसके साथ में, प्री में ये तो पढ़ते हैं, प्री में इसके साथ में हम दो सब्जेक्ट और पढ़ते हैं, एक मैथ्स और एक रीजनिंग। कौन कौन से? उसके बाद मेंस के अंदर ये तो वापस पढ़ने ही है, इनके साथ में हम कुछ नए सब्जेक्ट जोड़ते हैं। दो बड़े नए सब्जेक्ट जुड़ते हैं, एक होता है आपका पबएड और एक जुड़ता है आपका एथिक्स। कौन कौन से दो?
पबेड और एथिक्स, दो बड़े सब्जेक्ट। जैसे ये एकदम सत्तर सत्तर नंबर के बड़े बड़े सब्जेक्ट आते हैं, वैसे ये भी बड़े बड़े सब्जेक्ट आते हैं। शायद छोटे छोटे सब्जेक्ट पढ़ते हैं हम जो बीस बीस नंबर के आएंगे। बीस बीस नंबर कहने का मतलब उनमें से बड़े क्वेश्चन नहीं पूछे जाते, या तो उनमें से फिफ्टीन वर्ड्स के क्वेश्चन आएंगे या उनमें फिफ्टी वर्ड्स के क्वेश्चन आएंगे। जैसे आप नाम सुनते हो तो साइकोलॉजी, जैसे हम सुनते हैं कि बिजनेस मैनेजमेंट, ऑडिटिंग, आप इसी के अंदर पढ़ेंगे सोशियोलॉजी, आप इसी के अंदर पढ़ेंगे योगा और स्पोर्ट्स, आप इसी के अंदर पढ़ेंगे लॉ, है ना। इस प्रकार के ये छह सब्जेक्ट आप अलग अलग पढ़ेंगे इसमें। फिर इसके अंदर एक लैंग्वेज का पेपर होगा और लैंग्वेज के अंदर आप पढ़ेंगे हिंदी और इंग्लिश, दो पेपर ये पढ़ेंगे। ये ले दे के अपने अगले अठारह महीने का लेखा जोखा है कि हम ये सारी चीजें पढ़ेंगे। ये वो सब्जेक्ट जो प्री में भी आएंगे और मेंस में, ये वो जो केवल किस में आएंगे प्री में, और ये वो जो केवल किस में आएंगे मेंस में। पर हम इस तैयारी को कभी ऐसे अलग अलग करके नहीं पढ़ सकते। हम ये नहीं पढ़ सकते कि सर पहले प्री प्री वाला पढ़ लेते हैं उसके बाद मेंस मेंस वाला पढ़ लेते हैं, ना, इसको एक साथ ही पढ़ना पड़ता है, क्योंकि ये पांच सब्जेक्ट तो वो है जो प्री में भी है और मेंस में, और वैसी चीजें प्री में पूछते हैं, वैसी चीजें किसमें पूछ लेते हैं मेंस। ये तो क्या कई बार मेंस में ये होता है कि हम छोटे क्वेश्चन पूछेंगे नहीं, मेंस में सारे क्वेश्चन ही दो सौ शब्दों के पूछेंगे, तो फिर एक अलग चीज हो जाती है कि यार मेंस वाली चीजें अलग बताएं, फैक्चुअल चीजें थोड़ी अलग बताएं। पर अपने तो यहाँ पंद्रह शब्दों में पूछते हैं, तो जो प्री में फैक्ट होता है उसको वहां पर लिखना पड़ता है। कि मान लो प्री के अंदर एक क्वेश्चन पूछा गया आपसे कि बिजोलिया किसान आंदोलन के मुख्य नेता कौन थे, तो हम लिखते हैं भाई विजय सिंह पथिक। ये प्री का क्वेश्चन था, चार ऑप्शन दिए हमने उसमें टिक किया विजय सिंह पथिक।
आगे पढ़ने से पहले एक रिक्वेस्ट है कि आप में से 95% लोग बिना सब्सक्राइब करे ही चले जाते हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करें और आने वाले वीडियोस देखते रहें।
उधर वो मेंस में लिखवाता है बिजोलिया किसान आंदोलन में विजय सिंह पथिक ने क्या किया था, पंद्रह शब्दों में लिखिए, तो भी हमें दो बातें लिखनी पड़ेगी उसमें। तो इधर आपको टिक करना होता है, उधर आपको उसी के बारे में क्या करना पड़ता है, लिखना पड़ता है, तो हमें दोनों एक साथ पढ़नी पड़ती है। हमारा थोड़ा सा जब हम ये आगे पढ़ेंगे तो थोड़ा सा ये रहेगा कि चूंकि प्री का जो पेपर होता है, प्री का पेपर डेढ़ सौ क्वेश्चन आते हैं, और यदि आपने पहले पेपर दिया होगा या नहीं दिया तो देखा होगा, तो आप उसमें देखते हैं कि उसके अंदर लगभग पचपन से लेके साठ के बीच में ये क्वेश्चन राजस्थान जीके के होते हैं। और हर स्टेट पीसीएस ऐसा करता है, जो भी राज्य होते हैं वो चाहते हैं कि उनकी सर्विस में जो भी लोग आए वो उनके बारे में जाने। पंजाब चाहेगा कि पंजाब के बारे में जानने वाले लोग आए, गुजरात चाहेगा कि गुजरात के बारे में जानने वाले लोग आए। तो राजस्थान भी चाहता है कि यार हमारे आरएएस के अंदर जो भी बच्चे सिलेक्ट होके हैं उनको कम से कम राजस्थान की तो पूरी जानकारी होनी चाहिए। वो राजस्थान की हिस्ट्री, राजस्थान की पॉलिटी, राजस्थान की इकोनॉमी, राजस्थान का जियोग्राफी, सब कुछ उनको पता होना चाहिए। तो थोड़े सवाल इधर से ज्यादा पूछते हैं। तो अपना ये प्रयास रहता है कि जब हम यहाँ सब्जेक्ट पढ़ाते हैं तो एक कोई सब्जेक्ट ले लिया जाए राजस्थान का, एक कोई सब्जेक्ट ले लिया जाए इंडिया वाला ले लिया जाए, दोनों साथ साथ में बराबर चलते रहे। जैसे अभी नवीन जी ने बताया कि मैं आपको राजस्थान पढ़ाऊंगा, मेरे बाद में विजय सर आएंगे वो आपको इकोनॉमी पढ़ाएंगे, तो इकोनॉमी इंडिया वाला पोर्शन हो गया, ये अपने राजस्थान वाला पोर्शन हो गया, तो हम इधर राजस्थान पढ़ लेंगे, उधर अपने इंडिया वाला पढ़ लेंगे, तो दोनों पैरेलल चलते रहेंगे। और चूंकि दोनों के अंदर मेंस की चीजें, राजस्थान वाला पोर्शन भी मेंस में पूछा जाता है, इकोनॉमी वाला पूछा जाता है, तो हम प्री का भी पढ़ लेते हैं, साथ में किसका पढ़ लेते हैं, मेंस का।
फिर बीच में अपने ये भी कर लेंगे कि थोड़े दिन ये क्लासेज अपनी दो दो क्लासेज चलती है, थोड़ी बैच जम जाता है, आपके समझ में आने लग जाती है चीजें, तो अपने ये भी करते हैं कोई एक आधा सब्जेक्ट प्योर मेंस का साथ में चला लिया जाए, जैसे हिंदी पढ़ ली जाए, इंग्लिश पढ़ ली जाए, एक एक घंटे की वो क्लास लगा दी जाए। क्योंकि किसी सब्जेक्ट को कोई भी व्यक्ति एक महीने में, डेढ़ महीने में, दो महीने में, जैसा जिसका माथा काम करे सीख सकता है। भाषा एक महीना डेढ़ महीने में नहीं सीखी जा सकती है ना। भाषा सब्जेक्ट नहीं है, वो लैंग्वेज है, वो आपको आते आते आती है। तो अपना प्रयास रहता है कि यार अपने जब पंद्रह सोलह सत्रह महीने यहाँ पर रहते हैं तो साथ में डेली डेली यदि थोड़ा थोड़ा सा वो पढ़ेंगे तो धीरे धीरे अपनी कमांड आएगी। और पिछले दो तीन अटेम्प्ट से हम लोगों ने देखा कि जिन लोगों की भाषा पर कमांड अच्छी है उनकी रैंक अच्छी आती है, जिन लोगों की भाषा पर कमांड अच्छी नहीं है उनकी रैंक उतनी अच्छी आती नहीं है। भाषा पे कमांड होने का मतलब लोग केवल यह समझ लेते हैं कि लैंग्वेज पे कमांड का मतलब है फोर्थ पेपर में अपने नंबर आ गए। वो तो है, फोर्थ पेपर में नंबर आएंगे यदि आपकी भाषा पर कमांड है, बाकी में भी नंबर आते हैं आपके। कि जिनकी भाषा अच्छी होती है उनकी आंसर राइटिंग स्किल जो होती है ना वो हमेशा अच्छी हो जाती है। तो अपने को प्रयास करना ही है कि हिंदी इंग्लिश हमेशा अपनी अच्छी रहे। एक आप करोगे तो नहीं, फिर भी मेरा कर्तव्य बनता है कि मैं आपको बता दूं, अगले अठारह बीस महीने तक या जब तक आपका सिलेक्शन नहीं हो, जब तक ये प्रक्रिया चले, आपकी आरएस वाली प्रक्रिया चले, तब तक डेली अखबार पढ़ना। ऐसा दिन हो सकता है कभी कि आप कोचिंग बंक मारो, ऐसा भी हो सकता है कि कोचिंग में पढ़ाया अगर आपको टाइम ना मिला कि घर पे जाके ना पढ़ पाओ, अखबार पढ़ना कभी बंद मत करना, डेली पढ़ना। अखबार रात को पढ़ना, सुबह कभी मत पढ़ना। हालांकि आप नहीं करोगे, मैं स्टाम्प पे लिख के दे देता हूं, आप बाकी सब कुछ कर लोगे, अखबार नहीं पढ़ोगे। इसलिए पढ़ना जरूरी है कि वे लोग जो सिविल सर्विस की तैयारी करते हैं उनको डे टू डे से अपडेट रहना बेहद जरूरी है। यदि कोई सिविल सर्विस की तैयारी करता है और वो यदि ये नहीं पता कि आज के दिन के अंदर क्या हुआ था, तो उसे तैयारी बंद कर देनी चाहिए। आप देखिए थोड़े दिन, यदि आपसे अखबार ढंग से नहीं पढ़ा जाता, डे टू डे से अपडेट नहीं रहते हो, तो आप सोचना पुनः कि आप सही तैयारी में हो गलत जगह पे आ गए। पिछले कुछ दिनों में मैंने ऐसा नोटिस करना शुरू किया कि बच्चों को जब मैं पहले मैं ये कहता था यार करंट पढ़ना चाहिए, तो बच्चे कहते हैं हाँ सर करंट पूरा पढ़ लेंगे, पूरा करंट रहेगा हमारे अंदर, चिंता ही मत करो आप। तो कैसे पढ़ोगे? तो बच्चे मेरे से पूछते कैसे पढ़े, तो मैं कहता भाई अखबार पढ़ना चाहिए। बच्चा कहता अरे सर भोले हो आप, आपके टाइम से बहुत दुनिया आगे निकल चुकी है, और मैं एक मैगजीन लेके आऊंगा, दस रुपए की मैगजीन आती है, उसमें तीस दिन का करंट एक साथ में आता है, मैं एक साथ पढ़ लूंगा। नहीं, नहीं पढ़ना करंट हमें, अखबार पढ़ना है। करंट अलग चीज है, अखबार अलग चीज है। करंट आप एग्जाम के लिए पढ़ रहे होते हैं कि सिंगल लाइनर चीजें आती है। होता क्या है, अखबार आता है, तीस दिन तक अखबार आता है। एक कोई बंदा, मान लो मैं हूं, मैं उस आप जैसे चार बच्चे बिठाए मैंने जूनियर, और मैंने कहा कि अखबार की अच्छी अच्छी न्यूज डेली छांट लिया कर शाम को, छांट करके शाम को जाके मैंने बताया कि इनको लिख दे। तीस दिन में तीस दिन की न्यूज तैयार हो गई, मैंने मैगजीन निकाल दी। पर उसमें कहता है एक सिंगल लाइन होती है, कि उसमें एक सिंगल लाइन होती है कि प्रधानमंत्री जी ने इस देश की यात्रा की, या उसके अंदर होती है यूक्रेन के विदेश मंत्री ने अभी भारत की यात्रा की, एक सिंगल लाइन होती है। तो हम वो रट्टे मारते हैं कि अभी कहाँ का विदेश मंत्री भारत आया था, यूक्रेन का आया था, यूक्रेन का आया था, यूक्रेन का आया था, इतनी सी बात होती है। वरना जब आप अखबार पढ़ते हो तो अखबार के अंदर आता है यूक्रेन के विदेश मंत्री ने भारत की यात्रा की, उन्होंने भारत के विदेश मंत्री जयशंकर प्रसाद से इस, इस प्रकार की बातचीत की। एक दिन ऐसी खबर आती है, अगले दिन आती है यूक्रेन के विदेश मंत्री तथा भारत के विदेश मंत्री के बीच हुई बातचीत में तीन समझौतों पर साइन किए गए। अगले दिन फिर बातचीत आती है, यूक्रेन के विदेश मंत्री ने जाते जाते कहा कि रूस, रूस और यूक्रेन के बीच में जो भी संबंध गड़बड़ाए हुए हैं, भारत उसके अंदर पहल करेगा और भारत हमें इस प्रकार के संबंध सही करने में मदद करेगा। तीन दिन तक एक ही बात जब पढ़ते हैं तो अपने याद हो जाता है यूक्रेन का विदेश मंत्री कौन है और यूक्रेन और हमारे बीच में क्या चल रहा है। वरना आप उस मैगजीन के अंदर एक दिन पढ़ते हैं। और वैसे भी मैं कहता हूं यदि कोई बंदा एग्जाम दे या एग्जाम ना दे, पर यदि वो ग्रेजुएशन कर रहा है, बीएमए कर रहा है, इन दिनों में अखबार नहीं पढ़ता है, बहुत गलत बात है। तो आप तो पढ़ेंगे, अपने आसपास वाले जो एग्जाम नहीं दिए उनको भी कहना कि डेली करंट से अपडेट रहना है, डे टू डे में देश दुनिया में क्या चल रही है उन सब बातों का हमें पता होना चाहिए। देश दुनिया में चल रहा है उन बातों का हमें पता नहीं तो इससे बुरा कुछ ही नहीं हो सकता। मैं आपको नहीं कहूंगा आपका पहला दिन है, बाकी मैं अन्य क्लासों के अंदर जब नॉर्मल ये पूछ लेता हूं ना कि हिमाचल का मुख्यमंत्री कौन है, तो नब्बे परसेंट क्लास को नहीं पता होता है। आप हालांकि मन ही मन सोच रहे होंगे कि हाँ पता तो हमें भी नहीं है, पर मैं आपसे नहीं पूछूंगा, हाथ खड़े नहीं करवाऊंगा। तो ये बहुत बुरी बात है कि हमारे पड़ोसी राज्य के मुख्यमंत्री का नाम हमें नहीं पता। तो मैं ये तो उम्मीद भी कैसे करूं आपसे कि आपको मिजोरम का मुख्यमंत्री भी पता होगा। मिजोरम वाले का तो आपसे सीधा सीधा कोई लेना देना भी नहीं। ये तब आएगा जब अखबार पढ़ेंगे। फिर मैं जब ये कहता हूं तो बच्चा कहता है सर आज के आज देखो मैं सारे राज्यों के मुख्यमंत्री घोट देता हूं। आप जब इस प्रकार से पढ़ते हैं कि एक दिन में याद कर देंगे, फिर मिजोरम वाला मणिपुर चला जाता है, मणिपुर वाला नागालैंड चला जाता है। वरना क्या होता है डेली अखबार पढ़ा तो डेली अखबार के अंदर आया मणिपुर में इन दिनों चल रहा है गतिरोध, मुख्यमंत्री बीरेन सिंह ने कहा कि इससे इस प्रकार की बातें की जाएगी। अगले दिन वापस आता है मुख्यमंत्री बीरेन सिंह ने गृह मंत्री अमित शाह से की मुलाकात, मणिपुर में गतिरोध में कोई ना कोई रास्ता निकालने की हुई संभावना। तीन दिन बाद वापस आता है विपक्षी दलों ने मुख्यमंत्री बीरेन सिंह के बारे में कहा कि वो शासन को संभालने में असमर्थ, उनको हटा दिया जाना चाहिए। मुख्यमंत्री बीरेन सिंह ने कहा कि हाँ मैं इस्तीफा, लगातार चार दिन पढ़ते हो आपको वैसे ही याद होता है यार, इस प्रकार का कोई ना कोई आदमी वहां पर काम कर रहा है, तो अपने आप चीजें जुड़ती चली जाती है अपने साथ में। इसलिए कोशिश करना, नहीं कर पाएंगे फिर भी मेरी बात मानना, गुरु की तरह नहीं, सर की तरह नहीं, बड़े भाई की तरह मानना, डेली शाम को अखबार पढ़ना, डेली टाइम निकालना कि पैंतालीस मिनट अखबार पढ़ना ही। कई बार आता है स्टूडेंट कहता है सर कौन सा पढ़ूं, जो अच्छा लगे वो पढ़, जिसके पेज यूं चीकने चीकने हो ज्यादा वो पढ़, जाके देख ज्यादा चीकने पेज किसके हैं वो पढ़ना है। मैं सर उसमें क्या पढ़ू, तेरे जो अच्छा लगे वो पढ़। टेम्पो ट्रक की भिड़ंत से पांच मरे दो घायल पढ़।
कोई बात नहीं, उसमें भी कोई ना कोई खबर आई जाएगी। अब ये छोड़, किसी टाइम में मैं बताया करता था कि कौन सा अखबार पढ़ना और उसमें क्या क्या पढ़ना है। आप पढ़ना तो शुरू कीजिए, ये सवाल तो अगला है ना कि कौन सा पढ़ना और क्या पढ़ना है। हमें पढ़ना है, पहला सवाल तो ये ना, तो जो अच्छा लगे वो पढ़िए, क्योंकि सारे अखबारों की खबर एक जैसी होगी। यदि यूक्रेन का विदेश मंत्री भारत आया है तो राजस्थान पत्रिका लिखेगा यूक्रेन के विदेश मंत्री ने भारत के विदेश मंत्री से मुलाकात की। तो ऐसा थोड़ी ना है कि दैनिक भास्कर वाला कहेगा कि पत्रिका वाला ने यूक्रेन लिख दिया, मैं मालदोवा कर देता हूं इसको, सेम सेम कैसे लिखूं यार, अखबार अलग अलग है हमारा, एक ही तो बात आएगी। यदि चुनाव इतनी तारीख को है, भास्कर ये लिखेगा तो पत्रिका भी ये लिखेगा, इसलिए कोई सोचने की आवश्यकता नहीं, जो भला अखबार लगे आपको वो पढ़ ले, जो आपका जो होकर भैया वो डाल के चला जाए आपके, वो अखबार पढ़ ले, आपको सस्ता लगे वो पढ़ ले, जो अच्छा लगे वो पढ़ ले, किसी भी प्रकार से आप पढ़ सकते हैं, उस अखबार को पढ़ लिया जाए। सर उसमें क्या पढ़े, एक बार जो जैसे पढ़ा जाए वो पढ़े। कभी भी शुरुआत के अंदर आदमी को इतनी नहीं चीजें सोचनी कि यार मैं एकदम सही चीजें पढ़ूंगा, हम गलतियां कर करके सीखते हैं। एक बार आपको जो मैं अभी आपको कह दूंगा इकोनॉमी वाला पेज पढ़ना, आप उस पेज को जाके पढ़ते हो और उसमें लिखा था शेयर मार्केट ऊपर गया, आपको समझ में नहीं आता क्या ऊपर चला गया क्या नीचे आ गया। पढ़िए, आपका इंटरेस्ट जिन चीजों में आता है उनमें पढ़िए। आपको पॉलिटिक्स अच्छी लगती है, पॉलिटिक्स वाली खबरें पढ़ लीजिए। आपको क्रिकेट अच्छी लगती है, क्रिकेट वाली खबरें पढ़ लीजिए। आपको कोई दूसरी बॉलीवुड की खबरें अच्छी लगती है वो पढ़ लीजिए। आपको विदेश नीति अच्छी लगती है वो पढ़ लीजिए। आपको पॉलिटी अच्छी लगती है वो पढ़ लीजिए। जो भला लगे वो पढ़ना शुरू कीजिए। आपको गांव की खबरें अच्छी लगती है, गांव वाली खबरें पढ़ लीजिए, उनमें भी कुछ ना कुछ काम की बात होगी। उसमें भी होगा खाटू श्याम जी जा रहे यात्रियों पर बस चढ़ी, तो पता तो चलेगा खाटू श्याम जी का मेला कब होता है। ये भी तो क्वेश्चन आता है ना कि खाटू श्याम जी का मेला कब लगता है। आपको ये तो याद आएगा कि यार मैं कोचिंग नया नया आया था, उन दिनों में अखबार के अंदर ही न्यूज थी खाटू श्याम जी वाला, मैं कोचिंग इस महीने में आया था तो खाटू श्याम जी का मेला इस महीने में लगता है। ये भी क्वेश्चन ही है। किसने कहा कि वहां से हम कुछ सीख नहीं सकते? आप तमाम चीजों से सीखते हैं। आई बात समझ में? तो हम आज अभी राजस्थान शुरू कर लेते हैं, अगला जो पीरियड होगा वो आपका इकोनॉमी का हो जाएगा। अच्छा, जब मैं इसलिए पूछ रहा था आपसे कि आपकी हिस्ट्री किनके रही है, जिनके रही है वो जानते हैं, नहीं रही है तो भी आप लोगों ने टेंथ तक तो हिस्ट्री सबने पढ़ी। जब आप हिस्ट्री पढ़ते हैं तब आप देखते हैं कि हम हिस्ट्री को तीन भागों में बांट के पढ़ते हैं। एक उसका एंशिएंट होता है, एक उसका मिडिवल होता है, एक उसका मॉडर्न होता है। तीन भागों में पढ़ते हैं हम, एंशिएंट पार्ट पढ़ते हैं, उसका मिडिवल पार्ट पढ़ते हैं, उसका मॉडर्न। किसी भी देश की हिस्ट्री पढ़े, आपको भारत की हिस्ट्री पढ़नी है, आपको हो गया भारत का एंशिएंट हिस्ट्री, भारत की मिडिवल हिस्ट्री और भारत की मॉडर्न। आपको मुझे तो इजिप्ट की पढ़नी है, मिस्र की पढ़नी है, तो मिस्र का प्राचीन इतिहास, मिस्र का मध्यकालीन इतिहास और इजिप्ट या मिस्र का मॉडर्न इतिहास, एक ही बात। आपको मुझे इटली का पढ़ना है, इटली का प्राचीन इतिहास, इटली का मध्यकालीन इतिहास, इटली का आधुनिक इतिहास। आपको मुझे राजस्थान का पढ़ना है, राजस्थान का प्राचीन इतिहास, राजस्थान का मध्यकालीन इतिहास, राजस्थान का आधुनिक इतिहास। पर सवाल यह है कि हम कैसे बांटें कि ये तो प्राचीन है, ये मध्यकाल है, ये आधुनिक है, ऐसा हमारा क्या पैरामीटर है? भारत की हिस्ट्री के संबंध में चूंकि अंग्रेजों का लंबे टाइम तक राज रहा, इसलिए अपना पढ़ने का, शासन का जो भी तरीका ये किसका सेट किया हुआ है? अंग्रेजों। तो अंग्रेजों ने आके अपनी हिस्ट्री को तीन भागों में बांटा। अंग्रेजों का एक राइटर हुआ करता था जेम्स मिल, क्या नाम था?
उसने कहा कि भारत की हिस्ट्री को तीन भागों में बांटा जा सकता है, एक उसका एंशिएंट, एक उसका मिडिवल, एक उसका मॉडर्न। हमने कहा ठीक है, दुनिया की कोई भी हिस्ट्री तीन भागों में बंटती है, पर हमारे वाली कहां से कहां तक तू कैसे बांटेगा? उसने कहा सिंपल सी बात है, मैं कुछ शब्द आपको बताता हूं, इन शब्दों पे तुम गौर कर लो। उसने कुछ शब्द नाम लिए, जैसे मान लो कालिदास, अभिज्ञान शाकुंतलम, वराहमिहिर, चंद्रगुप्त, समुद्रगुप्त, गार्गी, याज्ञवल्क्य, पराशर स्मृति, मनुस्मृति। उसने और कोई नाम लिया, हर्षवर्धन, पुलकेशिन, राजराजेश्वर, ऐहोल अभिलेख, रवि कीर्ति। उसने कहा नाम कैसे? हमने कहा बड़े शानदार नाम है यार, संस्कृत के जैसे नाम लगते हैं, भले भले नाम लगते हैं एकदम। उसने कहा मैं थोड़े चेंज करता हूँ। उसने नाम चेंज किए, याह्या बिन अहमद सरहिंदी, फुतू है उस सलातीन, किरान उस सादेन, मिफ्ताउल फुतू है, खजाइन उल फुतू है, अबू बकरी सामी। उसने कहा, हमने कहा पूरे हालात बदल गए। उसने कहा मैं थोड़ा और चेंज कर देता हूं। उसने और चेंज किया। उसने कहा Warren Hastings, Asiatic Society of Bengal, Vernacular Press Act, Lord Lytton, Lord Ripon, Ripon, ये कैसे लगे? हमने कहा वापस चेंज हो गया। उसने कहा बस यही है, जहां पर पहले जो नाम आ रहे थे संस्कृत वाले वो तुम्हारा प्राचीन काल है, जब फारसी के नाम आने शुरू हो गए थे वो तुम्हारा मध्यकाल है, जब अंग्रेजी के नाम आने शुरू हो गए थे वो तुम्हारा आधुनिक। और इसको स्पष्ट कर दूं मैं, जब हिंदुओं का राज था वो प्राचीन काल है, जब मुस्लिम भारत के अंदर आ गए थे वो मध्यकाल है, जब अंग्रेज आ गए थे वो कौन सा है? आधुनिक। आगे बात समझो, ये कहीं राजस्थान पे लागू हो जाएगा, पर राजस्थान वाले में एक लोचा रहा अपने। अपने कहते हैं प्राचीन काल, मतलब प्राचीन समय का मनुष्य जब कभी रहता था, प्राचीन समय का मनुष्य जब कभी रहना शुरू होगा, जब मनुष्य ने समझ विकसित हुई होगी उसमें, तो मनुष्य की दो बेसिक नीड थी, भले वो समझदार था या समझदार नहीं था, खाना और पीना, ये तो हर आदमी को मिले। इसलिए मनुष्य ने सोचा कि यार सबसे पहले तो पीने का जुगाड़ किया जाए, पानी पीने के बिना तो रहा ही नहीं जाएगा। इसलिए मनुष्य हमेशा नदियों के पास में रहा। किसके पास रहा? एक कोई भी मनुष्य चाहेगा कि मैं ऐसी परिस्थितियों में रहूं जहां पे घर बनाया जा सके, थोड़ा मैदान हो, थोड़ी बहुत खेती भी की जा सके। इसलिए मनुष्य मैदानों में रह रहा था, नदियों के पास में रह रहा था। इसलिए भारत में शुरुआती बसावट जो देखने को मिलती है या शुरुआती इतिहास जो भारत का देखने को मिलता है वो यूपी बिहार वाले इलाके में देखने को मिल रहा है, या तो यूपी बिहार वाला या पंजाब वाला इलाका, क्योंकि इसमें पूरे में नदियां, मैदान मैदान वाली नदियां पड़ी है, तो इस भूभाग में लोग रह रहे थे। अपने वाली परिस्थितियां एडवर्स थी, अपने यहाँ इतनी अनुकूल परिस्थितियां नहीं थी, तो अपने यहाँ पर इतने ज्यादा लोग दिखाई नहीं देते। अब जहां लोग ज्यादा रहेंगे वहां खेती हो रही है, खेती हो रही है तो वहां पे टैक्स भी ज्यादा मिल रहा है, टैक्स ज्यादा मिल रहा है तो राजा पावरफुल हो रहा है, राजा पावरफुल हो रहा है तो राज्य भी बड़े बड़े हो रहे हैं। इसलिए भारत की राजधानी थी पाटलिपुत्र। राजधानी कौन सी? पाटलिपुत्र, मतलब आज का पटना, वो अपनी राजधानी बनी उस साइड के अंदर, पाटलिपुत्र अपनी राजधानी बनी हुई है। तो इसका मतलब उस साइड के अंदर अपनी डेंसिटी ज्यादा थी, उस साइड में डेंस एरिया ज्यादा था, उस साइड में लोग ज्यादा रहते थे। तो राजस्थान का प्राचीन काल इतना कोई ज्यादा बड़ा नहीं, राजस्थान के प्राचीन काल में ज्यादा कोई बातें नहीं है। उधर प्राचीन काल उधर यूपी बिहार की तरफ किसका रहा, अपनी तरफ ज्यादा आया ही नहीं कोई। प्राचीन के बाद में मध्य काल में भारत में जब मुसलमान आ गए थे, राजधानी होगी दिल्ली।
राजधानी कौन सी आ गई? दिल्ली राजधानी आई तो राजस्थान वालों से पंगे हुए सीधे सीधे। एक तो मनुष्य थोड़ा इंटेलिजेंट हो गया, अब उसे लगा कि यार नदी की आवश्यकता नहीं है, कुआं खोद के भी तो पानी पिया ही जा सकता है, ट्यूबवेल भी तो खोद सकते हैं, इस नदी से कोई नहर वहर भी निकाल सकते हैं। तो उसने कहा कोई बात नहीं, कंडीशन विपरीत है, कुआं खोदेंगे अपने। इस साइड में लोगों की बसावट होने लगी, बसावट हुई तो इस साइड में भी लोग बसे तो यहाँ पे राजा बनने लगे, यहाँ राजा बने तो दिल्ली वालों से उनकी लड़ाई हुई। इसलिए अपनी सबसे लंबी चौड़ी को हिस्ट्री है वो कौन सी है? मिडिवल अपनी बड़ी लंबी चौड़ी हिस्ट्री है। तीसरा मैं कहता हूं कि अपना इतिहास वो है जब अंग्रेज आ गए थे। आप जब टेंथ तक हिस्ट्री पढ़ते हैं तो आप पढ़ते हैं कि अंग्रेज आए, अंग्रेजों ने कैसे हमारे देश पे राज किया। और नहीं तो आप मोटा मोटा एक गवर्नर जनरल का नाम पढ़ते हैं डलहौजी, कि डलहौजी नाम का गवर्नर जनरल था, रानी लक्ष्मीबाई को बेटा गोद नहीं लेने दे रहा था, इस प्रकार की बातें पढ़ते हैं। तो सत्तावन में क्रांति हो गई थी हमारे। पर अपने राजस्थान के साथ ये थोड़ा सा मामला अलग है। अंग्रेज जब भारत में आए तो अंग्रेज भारत में आए थे बिजनेस करने के लिए। बिजनेस करने के लिए आए तो उन्होंने उन उन जगह पे कब्जे किए जहां पर बिजनेस बहुत अच्छा होता था। राजस्थान में उन्होंने कब्जा नहीं किया क्योंकि अपने आर्थिक संसाधन ज्यादा नहीं थे और वो यहाँ पैसे के चक्कर में आए थे। इसलिए अंग्रेजों के टाइम में भारत दो प्रकार का हुआ करता। एक वह भारत जहां पे अंग्रेजों का डायरेक्ट रूल हुआ करता, एक वह भारत जहां पे अंग्रेजों ने राजाओं के साथ में दोस्तियां कर रखी थी, डायरेक्ट रूल उनका नहीं था। हमारे पर अंग्रेजों का डायरेक्ट रूल नहीं था। उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत आजाद हुआ था, हम नहीं, क्योंकि हमारा उस समय भारत से कोई लेना देना नहीं था, हम भारत से अलग हुआ करते। भारत वह था जहां पर अंग्रेजों का राज हुआ करता, उसको बोलते ब्रिटिश भारत। क्या बोलते? British India. हमारे देश अलग थे। हमारे में किसी का देश था जयपुर, किसी का था जोधपुर, किसी का था भरतपुर, किसी का था टोंक, किसी का था करौली, किसी का था बीकानेर, किसी का था जैसलमेर, किसी का था कोटा। हमारे देश अलग अलग थे। हमारे देशों का बाद में भारत में विलय किया गया। भारत में विलय करने के बाद उन देशों को मिला के हमारा राज्य बनाया गया राजस्थान। पहले हमारा इस प्रकार का वातावरण नहीं था, अलग अलग सब देश हुआ करते, अलग अलग सबकी व्यवस्था हुआ करती। तो हमारे पे अंग्रेजों का डायरेक्ट कंट्रोल नहीं था, हमारी अंग्रेजों के साथ में संधियां थी। दूसरे शब्दों में कहो तो हम अंग्रेजों के दोस्त थे। भारत गुलाम था, अपने वाले दोस्त थे। अपने वालों का अंग्रेजों के साथ था कि वेरी गुड भाई साहब, ठीक कर रहे हो आप, उधर जो भी कर रहे हो हमारा पूरा सहयोग है आपको एकदम। तो अपने तो सहयोग ही कर रहे थे अंग्रेजों का। इसलिए आप कभी नहीं पढ़ते, आप ये पढ़ते हो कि गांधी जी ने गुजरात से लेकर महाराष्ट्र तक एक यात्रा निकाली, इसका नाम है दांडी यात्रा, है ना। आप पढ़ते हो कि भगत सिंह जी ने दिल्ली में बम फेंके, नारे लगा दिए कि इंकलाब जिंदाबाद। आप पढ़ते हो भगत सिंह जी को लाहौर के अंदर गिरफ्तार करके रखा गया। सुभाष चंद्र बोस ने को रंगून और सिंगापुर में कहा कि तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा। या जो जवाहरलाल नेहरू है वो लाहौर में खड़े होकर कह रहे थे कि हमें पूर्ण स्वराज, पूरी आजादी चाहिए। क्या आपने सिंगल टाइम कभी सुना कि भगत सिंह करौली आए आके कहा कि इंकलाब जिंदाबाद? आपने कभी सुना कि गांधी जी ने बीकानेर आके कहा करो या मरो? क्या आपने सुना कभी कि सुभाष चंद्र बोस है जो जैसलमेर आए, जैसलमेर में आके कहा तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा? अपने खून ले लेते वापस देते किसको?
क्योंकि अपना अंग्रेजों से लेना देना नहीं था। ये तमाम नाम जो मैंने लिए अंग्रेजों से लड़ रहे थे, अपने अंग्रेजों का लेना देना नहीं था, तो फिर अपने अंग्रेजों के खिलाफ लड़ाई भी नहीं थी, लड़ाई नहीं थी तो अपना यहाँ को ज्यादा लेना देना भी नहीं। तो फिर हमारे क्या व्यवस्था थी? तो हमारे यहाँ पे राजा हुआ करते थे। फिर सैंतालीस में हमारा क्या हुआ? तो सैंतालीस में हम राजाओं से आजाद हुए, हम अंग्रेजों से आजाद नहीं हुए। किससे आजाद हुए? राजाओं। ब्रिटिश भारत अंग्रेजों से आजाद हुआ, डेमोक्रेसी आई। राजस्थान या जो भी रियासतों वाला भारत था वो राजाओं से आजाद हुआ और उनमें आजादी आई। यहाँ पर बाद में दोनों को मिलाया गया, ब्रिटिश इंडिया को और राजाओं वाला पार्ट था, इनको मिलाया गया, मिला के हमारे आज का देश बनाया गया भारत। तो उस लिहाज से देखें तो मॉडर्न अपनी खत्म ही हो जाती है। जब अंग्रेज ही नहीं थे तो फिर अपने मॉडर्न वाला पोर्शन ही नहीं। पर वही जो मैंने अभी बोला कि अपने यहाँ पे राजा थे, तो हम इस पार्ट के अंदर ये पढ़ेंगे कि जो राजा थे, राजाओं के अंग्रेजों के साथ संधियां थी, उसकी वजह से हम पर क्या प्रभाव पड़ रहे थे। राजाओं, राजा यदि अंग्रेजों के प्रभाव में आके गलत काम कर रहे थे तो हमारी जनता उनके खिलाफ क्या रिएक्ट कर रही थी, किस प्रकार राजाओं को धीरे धीरे ये लगा कि अब हमें राज ज्यादा समय तक हमारा चल नहीं सकता, किस प्रकार राजाओं ने अपने राजगद्दियां छोड़ी और जनता को शासन मिला और धीरे धीरे हमारे राजस्थान में डेमोक्रेसी आई। तो वो पोर्शन अपना कौन सा हो जाएगा? बोले बड़ी बात है। तो पुरानी जो बातें पढ़ेंगे सभ्यताओं की वो तो किसमें पढ़ेंगे? एंशिएंट। राजा महाराजाओं की जो हिस्ट्री पढ़ेंगे वो किसमें पढ़ेंगे? मिडेवल। और जनता का राजा के खिलाफ जो रिएक्शन दिखाई देगा वो किसमें पढ़ेंगे? साफ साफ दिखाई दिया, सभ्यता वाला प्राचीन काल, राजा महाराजाओं के लड़ाई झगड़ों की इस प्रकार की बातें हो किसमें? मिडिवल। और राजाओं के खिलाफ जनता का जो रिएक्शन दिखाई दे रहा है वो किसमें पढ़ेंगे? तो हम इसमें पढ़ते हैं किसान आंदोलन पढ़ते हैं, हम इसके अंदर कोई पढ़ते हैं कि भाई जनजातियों ने कैसे आंदोलन कर दिए, जनता ने कैसे आंदोलन कर दिया, हमारा राजस्थान बना कैसे था। पिछले कुछ टाइम से यदि आप क्वेश्चन का पैटर्न देखेंगे, आरपीएससी का पैटर्न देखेंगे, तो इन तीनों में से आरपीएससी सबसे अधिक सवाल यदि कहीं से पूछती है तो वो कहां से पूछती है? मॉडर्न से पूछती है। इधर से उन्होंने सवाल थोड़े कम कर दिए, पर इधर से वास्तव में कम नहीं किया, उन्होंने सवालों को डिवाइड कर दिया। जब हम मिडिवल पढ़ते हैं तो मिडिवल को बेसिकली दो भागों में बांट के पढ़ते हैं, एक पॉलिटिकल और एक कल्चरल। कौन कौन सी? पॉलिटिकल और कल्चरल। पॉलिटिकल का मतलब, पॉलिटिकल का मतलब राजा ने किस राजा से लड़ाई की, फलाने राजा का फलाने राजा से युद्ध हुआ। तो किसी टाइम में हिस्ट्री का मतलब युद्ध हुआ करता था, और हिस्ट्री में क्वेश्चन ये आते, पानीपत का पहला युद्ध कब हुआ था, तराइन का दूसरा युद्ध कब हुआ था, ये युद्ध किन किन दो राजाओं के बीच में हुआ था। मतलब यदि हिस्ट्री में सौ क्वेश्चन पूछे हुए तो सत्ताईस क्वेश्चन युद्धों के पूछ लिए। इसलिए किसी टाइम में कहा करते थे कि हिस्ट्री तुम बड़ी बेवफा, रात को याद की सुबह सब सफा। भाई इतने सन कैसे याद हो कि इतने सारे फलाना युद्ध ये हुआ फलाना युद्ध हुआ, तो बच्चों की याद भी नहीं होते थे। पिछले कुछ टाइम से हिस्ट्री का पैटर्न पूरा चेंज हुआ है। अब हिस्ट्री बहुत कम पॉलिटिकल है, अब हिस्ट्री किधर मूव कर गई? कल्चरल की तरफ। अब क्वेश्चन तो अब भी है राजाओं के, पर अब उसने क्वेश्चन चेंज किया। अब वो ये पूछता है कि अचलगढ़ के किले के अंदर किस कवि की मूर्ति लगी हुई है।
है तो राजा का ही। किला किसने बनाया? राजा ने। उस किले को पढ़ने के लिए राजा तो पढ़ना पड़ेगा, या राजा पढ़ोगे तो किला अपने आप ही आप पढ़ोगे, लेकिन क्वेश्चन राजा का नहीं है। क्वेश्चन उसने किले का पूछा है, किले में भी क्या पूछा उसने? मूर्ति। उसने और पूछा है तो वो ये पूछेगा कुंभा के टाइम में एक मंडन नाम का आदमी रहा करता था, उसने किताबें लिखी, उनमें से कौन सी किताब नहीं है? है तो राजा का। क्या बिना कुंभा को पढ़े मंडन को पढ़ा जा सकता है? नहीं, पर उसने मंडन की बात जो पूछी वो किताबों वाली बात पूछी, उसने किताबों का सब्जेक्ट पूछा है। तो अब वो लिटरेचर के क्वेश्चन पूछता है, अब वो पेंटिंग्स के क्वेश्चन पूछता है, अब वो आर्किटेक्चर के क्वेश्चन पूछता है, अब वो उस टाइम में दूसरी कोई भी कल्चरल एक्टिविटी को बढ़ावा मिला उनके क्वेश्चन पूछता है। तो मिडिवल के क्वेश्चन आते हैं और क्वेश्चन कल्चरल की तरफ कर दिए। और चूंकि हम हिस्ट्री पढ़ते हैं तो हिस्ट्री को दो भागों में बांट के पढ़ते हैं, हिस्ट्री और कल्चर। इसलिए हम कहते हैं यार ये बातें तो हम कल्चर में पढ़ लेते हैं। तो जब साफ साफ हिस्ट्री लिखते हैं तब हमें लगता है कि यार इधर से क्वेश्चन कम आ रहे हैं, उधर से ज्यादा आ रहे हैं। बात वो एक ही है, आप जब तक मिडिवल नहीं पढ़ेंगे तब तक कल्चर समझ में आएगी नहीं, इसलिए अपने को पढ़नी पड़ती है। पर कुल मिला के सौ बात की एक बात है कि राजा महाराजा वाली जो युद्धों वाली बातें हैं वो अब अपने को कम पढ़नी है, वो ज्यादा पढ़नी। तीसरा अपना ये आएगा मॉडर्न, तो इसलिए हिस्ट्री के क्वेश्चन मिडिवल से तो एकदम कम हो गए, पॉलिटिकल वाला कम हो गया, कल्चरल बंट गए। एंशिएंट वाला मैंने बताया दिया, एंशिएंट है ही छोटी, जब एंशिएंट छोटी है तो क्वेश्चन भी उसकी कमी बनेंगे। भाई आप ये देख लो कि एंशिएंट इंडिया जब पढ़ते हैं ना, तब एंशिएंट इंडिया जब हम आपको पढ़ाएंगे तो दिन लगेंगे एक महीना, एक रजिस्टर पूरा भरवा देंगे एक महीने में, एक महीना नहीं तो बीस पच्चीस दिन आराम से उसके लगेंगे। जब हम मिडिवल पढ़ेंगे इंडिया वाली तो वापस वही बीस पच्चीस दिन लगेंगे, एक रजिस्टर भरेंगे। जब हम इंडिया वाली मॉडर्न पढ़ेंगे तो उसमें तो डेढ़ महीना लगेगा, रजिस्टर भी डेढ़ भरेगा उसके अंदर, तो खूब सारा उधर पढ़ते हैं। ये कहे जब हम राजस्थान का प्राचीन पढ़ते हैं तो दिन लगते हैं चार, पेज भरते हैं छह, इतने में राजस्थान का प्राचीन कंप्लीट हो जाता है। अब छह पेज में से ज्यादा से ज्यादा कितने क्वेश्चन आ सकते हैं? दो तीन। तो क्वेश्चन की संख्या इसलिए कम हो जाती है कि उसका उधर सिलेबस ही कम है। ये वाला थोड़ा सिलेबस भी बड़ा है तो यहाँ से क्वेश्चन भी ज्यादा आते हैं। तो यहाँ से ज्यादा क्वेश्चन इसलिए आते हैं क्योंकि सिलेबस बड़ा है। यहाँ से क्वेश्चन कम, सिलेबस तो ये भी बड़ा है पर यहाँ पर क्वेश्चन इसलिए कम हो गए पॉलिटिकल क्योंकि क्वेश्चन ज्यादा किसके आने लगे? कल्चर। यहाँ से क्वेश्चन इसलिए कम है क्योंकि इनका सिलेबस ही क्या है? कम। हम कहते हैं यदि सिलेबस इसका ज्यादा है तो हम भी पहले इसी को पढ़ ले, ये वाला पढ़ ले। और ये तीनों अलग अलग है, इन तीनों में आपस में कोई लेना देना नहीं। ऐसा नहीं कि एंशिएंट नहीं पढ़ा तो मिडिवल नहीं आया, मिडिवल नहीं पढ़ा तो मॉडर्न नहीं आया। सवाल यहाँ से ज्यादा आता है तो अपने सवाल पढ़ लिए।